नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं हमारे खास कार्यक्रम, मैं हूं अजय मिश्र और आज हम बात करेंगे विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस की। आज हमारे इस खास कार्यक्रम में जुड़ रही हैं भारतीय रिजर्व बैंक के दिल्ली कार्यालय से लोकपाल श्रीमती रुचि श्रीनिवास और आज हम बात करेंगे बैंकिंग सेक्टर से जुड़े जो सेवाएं हैं उसमें जो कमियां आती हैं उससे कैसे आपको प्रोटेक्शन मिलता है। रुचि जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में।
नमस्कार। अ, सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद देना चाहूँगी कि आपने मुझे ये अवसर प्रदान किया कि मैं आपके माध्यम से आपके दर्शकों दर्शकों तक पहुँच सकूँ।
तो पहला प्रश्न हमारा ये कि आपने हमारे दर्शकों तक पहुंचने के लिए जो आज का दिन है वो क्यों चुना और विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस क्यों को ही क्यों चुना आपने अपनी बात रखने के लिए?
अ, बहुत अच्छा प्रश्न है आपका। जैसे कि आपको विदित है कि आज 15 मार्च का दिन विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस यानी कि World Consumer Rights Day के रूप में जाना और मनाया जाता है। भारतीय रिजर्व बैंक कई दशकों से हमारी विनियमित संस्थाओं यानी कि रेगुलेटेड एंटिटीज़ जैसे बैंक्स या नॉन बैंक फाइनेंस कंपनीज़ के ग्राहकों को उनके अधिकारों के बारे में जागरूक करने, प्रशिक्षित करने और उनकी शिकायतों का निवारण करने के लिए कार्यरत और प्रतिबद्ध है। आज World Consumer Rights Day पर हमारी ये कोशिश है कि देश के कोने कोने में सामान्य जनता तक पहुंचकर अपनी नई योजना Reserve Bank Integrated Ombudsman Scheme 2021 के अलग अलग प्रावधानों से उन्हें अवगत कराएं और इस योजना का लाभ उठाने के लिए प्रेरित करें। तो हरियाणा में भी हमारा यही प्रयास आपके माध्यम से फलीभूत हो रहा है।
बहुत सारे लोग लोकपाल के बारे में नहीं जानते होंगे, उनके लिए एक पहली बार सुना हुआ शब्द होगा। तो सबसे पहले समझाइए पूरी व्यवस्था के बारे में और आपकी क्या भूमिका है इस पूरी व्यवस्था में।
संक्षेप में बताती हूँ तो मेरी इस समय भूमिका है कि Reserve Bank Integrated Ombudsman Scheme 2021 के अंतर्गत आने वाली जितनी भी विनियमित संस्थाएं हैं जैसे बैंक और नॉन बैंक फाइनेंस कंपनीज, उनके अगेंस्ट जितनी भी कंप्लेंट्स आती हैं, शिकायत आती हैं, उनका निवारण करना ही मेरी प्रमुख भूमिका है।
हमारे इस माध्यम से जिन्हें बहुत सारे लोग ऐसे जुड़े हैं जिन्हें इनकी योजना की जानकारी नहीं होगी, जिसका आपने जिक्र किया, नई योजना है आरबीआई की, तो उसके बारे में थोड़ा सा विस्तार से बताएं, उसके बाद फिर मैं आगे बढ़ता हूँ।
जी बिल्कुल, तो इसके लिए थोड़ा पृष्ठभूमि में जाना आवश्यक होगा। लोकपाल योजना एक वैकल्पिक व्यवस्था है जो कि ग्राहकों को की शिकायतों का निवारण करने के लिए बनाई गई थी। उन्नीस सौ पचानवे में पहली बार बैंकिंग लोकपाल योजना शुरू की गई थी। धीरे धीरे प्राप्त अनुभवों के आधार पर 2016 तक इस योजना के प्रावधानों में कई सुधार किए गए। फिर 2018 में एन बी एफ सीज जब हमारी वित्तीय प्रणाली में बहुत महत्वपूर्ण हो गए तो उनके महत्व को देखते हुए उनके लिए एक अलग से लोकपाल योजना लाई गई। फिर जब हमने देखा कि डिजिटल भुगतान बहुत बढ़ गए हैं, जैसे गत वर्षों में आप लोगों ने देखा होगा, तो 2019 में डिजिटल ट्रांजैक्शंस के लिए एक अलग लोकपाल योजना बनाई गई। फिर आ, कुछ ही समय पूर्व अभी हाल ही में इन तीनों योजनाओं को, जो बैंक, गैर बैंक, वित्तीय कंपनी एन और payment system participants digital transactions के लिए जो तीनों योजनाएँ थीं, उनको एकीकृत करके एक reserve bank integrated ombudsman scheme 2021 प्रारंभ की गई। शायद आपके कुछ दर्शकों ने देखा भी होगा कि इसका लोकार्पण हमारे माननीय प्रधानमंत्री के द्वारा 12 नवंबर 2021 को किया गया था।
तो मैम, जिस तरह से आप ये कह रही हैं कि जो तीन योजनाएँ हैं इनको एकीकृत किया गया, उसके उसके पीछे की वजह क्या थी और इसका क्या कुछ फ़ायदा मिलेगा अगर हम समझना चाहें तो?
देखिए, ये आवश्यक है कि कोई भी संस्था या उसकी गतिविधियाँ, उसके कार्यकलाप समय और परिस्थितियों के साथ बदलते रहें। तो ये तीनों योजनाएँ अलग-अलग समय में विकसित हुई, उनमें शिकायतों के अलग-अलग आधार थे, यानी कि ग्राउंड्स ऑफ कंप्लेंट डिफरेंट थे, मुआवजा संरचनाएँ अलग थीं, यानी कि कंपनसेशन स्ट्रक्चर्स भी डिफरेंट थे, और जिसके परिणाम स्वरूप ग्राहकों के साथ एक समान व्यवहार नहीं होता था। तो इसलिए इन तीनों लोकपाल योजनाओं को मिलाकर एक योजना बनाई गई और सेवा में कमी से जुड़े सभी शिकायतों का समावेश करते हुए इसको सरल बनाया गया। पहले जो है वो ग्राउंड्स ऑफ कंप्लेंट डिफरेंट हुआ करते थे, अब इसमें सिर्फ एक ही ग्राउंड ऑफ कंप्लेंट है, which is service deficiency. अगर कोई भी सर्विस में डेफिशिएंसी है तो वो कंप्लेंट इंटीग्रेटेड ओम्बड्समैन स्कीम में उसको देखा जाता है।
अब ये जो एक देश एक लोकपाल की बात है, बहुत ही अच्छा लगता है। इसका क्या कोई एक्सक्लूसिव डोमेन है जिसमें काम करते हैं या फिर इसको खोल दिया गया है? इसकी पूरी अवधारणा क्या है और एक देश और एक लोकपाल अगर हम बात करें तो हम कैसे समझें, कैसे काम करता है?
उपभोक्ता को सबसे बड़ा लाभ इस योजना के इसी दृष्टिकोण एक राष्ट्र और एक लोकपाल से ही मिलता है। अब शिकायतकर्ता के लिए इस समय ये जानना आवश्यक नहीं है कि वो किस लोकपाल योजना अथवा कार्यालय के तहत किस लोकपाल के पास शिकायत दर्ज करे। तो इस योजना के अंतर्गत उपभोक्ता के लिए शिकायत दर्ज करने के लिए एक ही पोर्टल है, एक ही ईमेल है और एक ही पता है। साथ ही एक ही टोल फ्री नंबर भी है जिससे वो इस योजना की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं या ये भी जान सकते हैं कि उनकी शिकायत पर क्या प्रगति हुई है।
जी, तो जो फिर शिकायत करता है, जैसे बैंक से शिकायत है या फिर एनबीएफसी से शिकायत है या फिर जो दूसरा पेमेंट सिस्टम का जो स्टेक होल्डर है आपने कहा, वो एक ही जगह शिकायत करेगा, कहाँ करेगा? अगर थोड़ा सा मैकेनिज्म में आप थोड़ा सा डिटेलिंग पे जाएं तो।
शिकायतकर्ता के पास विनियमित संस्था के विरुद्ध कोई भी शिकायत दर्ज करने के लिए तीन तरीके उपलब्ध हैं। पहला है कि हमारा एक ऑनलाइन पोर्टल है भारतीय रिजर्व बैंक का, जिसको शिकायत प्रबंधन प्रणाली यानी कि कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम पोर्टल बोलते हैं। दर्शक इसको नोट भी कर सकते हैं, H T T P S C M S dot R B I dot O R G dot in. इस पे जाकर हम अपनी कंप्लेंट लॉन्च कर सकते हैं। दूसरा है ईमेल के माध्यम से। ईमेल एड्रेस है C R P C at the rate R B I dot O R G dot in. इस पर कोई भी शिकायत करता अपनी शिकायत लिख के भेज सकता है ईमेल के माध्यम से। और तीसरा है कि डाक के डाक के माध्यम से, जैसे कि हस्तलिखित पत्र लिख के हमें भेज सकता है और उसके लिए जो एड्रेस है, पता है, वो है केंद्रीकृत प्राप्ति और प्रसंस्करण केंद्र, यानी कि central receipt and processing centre. ये चंडीगढ़ में स्थित है और यहाँ पर भी हम शिकायत हाथ से लिख के भेज सकते हैं।
तो आपने थोड़ी देर पहले कहा कि ये एक अल्टरनेटिव मैकेनिज्म है, एक वैकल्पिक व्यवस्था है। आप ऐसा क्यों कह रही हैं? क्या इसके अलावा भी कुछ दूसरे विकल्प हैं जो ग्राहकों के पास मौजूद हैं?
जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, सबसे पहले अगर किसी को शिकायत है तो उसको शिकायत अपनी संबंधित संस्था से ही करनी चाहिए। जिससे भी शिकायत है सबसे पहले उसी के पास जाना ज़रूरी होता है। तो चाहे हमें बैंक से हो, एनबीएफसी से हो या पेमेंट सिस्टम पार्टिसिपेंट से हो, सबसे पहले उसके पास जाएँ। उसके बाद अगर वो शिकायत वहाँ हल नहीं होती है तो फिर उपभोक्ता के पास बहुत सारे फोरम्स अवेलेबल हैं, कंज्यूमर कोर्ट जा सकता है या फिर कोर्ट्स में जा सकता है। और नहीं तो फिर वो अगर ये निर्णय ले कि वो रिज़र्व बैंक की इस एकीकृत लोकपाल योजना का लाभ उठाना चाहता है तो वो हमारे पास आ सकता है।
हम्म। और जो इंटीग्रेशन की हम लोग बात करें, क्योंकि यही एक योजना है जिसको हम लोगों तक पहुंचाना चाह रहे हैं, ख़ास तौर पर जो ग्राहक है उसको क्या फ़ायदा हुआ है इस इंटीग्रेशन के बाद में, जब से आपने कहा कि प्रधानमंत्री ने नवंबर में इसको एक देश एक लोकपाल की जो योजना लागू की, उससे ग्राहकों को क्या फ़ायदा हुआ?
हाँ, इससे लोग उपभोक्ताओं को कई प्रकार के लाभ प्राप्त हुए। जैसे कि बताया कि एकीकृत जब हमने इसको कर दिया है तो हमने इसका केंद्रीकरण भी किया है। तो सबसे पहले शिकायत दर्ज करने के लिए उपभोक्ता के पास दो ही माध्यम हैं, मतलब दो सेंट्रल पॉइंट्स हैं उसके। तो या तो वो सीआरपीसी चंडीगढ़ जो कि central receipt and processing centre है, वहाँ पे अपनी कंप्लेंट भेज दे, और या फिर जो है वो हमारे सीएमएस पोर्टल पे शिकायत दर्ज कर सकता है।
hmm.
तो वहाँ पे दोनों जगह वो एक ही जगह शिकायत लॉन्च करेगा, शिकायत दर्ज करेगा, अपने डॉक्यूमेंट्स देगा और क्या उसकी अगर कोई जानकारी प्राप्त करना चाहता है तो वो भी वहीं से प्राप्त करेगा। दूसरा है उसको एक टोल फ्री संपर्क नंबर उपलब्ध कराया गया है, जैसे कि जो नंबर है वन ट्रिपल फोर एट। इस नंबर पर शिकायत दर्ज करने में ग्राहकों को अगर किसी प्रकार की सहायता चाहिए तो वो मिल सकती है। शिकायत के निवारण से संबंधित कोई अन्य सूचना है वो भी प्राप्त कर सकता है। ये टोल फ्री संपर्क नंबर हमारे सिस्टम में हिंदी और अंग्रेज़ी के अलावा कुल नौ क्षेत्रीय भाषाओं में भी उपलब्ध है। सो इसको बांग्ला, गुजराती, कन्नड़, उड़िया, मलयालम, मराठी, पंजाबी, तमिल और तेलुगु में भी ये नंबर उपलब्ध कराया गया है। अब जो ये स्कीम है इसमें ग्राउंड्स ऑफ कंप्लेंट जो हैं वो हटा दिए गए हैं। Service deficiency is the only ground of complaint.
हम्म।
और साथ में इस पुराने तन, जो हमारी तीनों संग, तीनों योजनाएं थीं उसके अंतर्गत एक हज़ार इक्यानवे संस्थाएं जो हैं वो कवर होती थीं उसमें।
हम्म।
और जो आज की तारीख में जो ये एकीकृत योजना है, इसमें 1975 संस्थाओं को कवर किया गया है।
हम्म। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद बहुत सारे ऐसे सवाल जो आपके भी जहन में होंगे कि क्या कुछ हो सकता है आपकी बैंकिंग फ्रॉड से जुड़े हुए, उसका जवाब इस कार्यक्रम में ज़रूर मिलेगा। देखते रहिए हमारा ये खास कार्यक्रम।
मामा, आप नाना जी से इतना डरते क्यों हो?
हाँ गुड्डी, मैं? सवाल ही नहीं। पापा? जी पापा, दस हजार रुपए अभी बैंक जाकर भेज देता हूं।
डर गए ना? इस डर को और बढ़ाते।
मतलब
आज तो संडे है, रिलैक्स। बैंक बंद है, बैंकिंग सर्विसेज नहीं। ये मिलेगी डेली चौबीसों घंटे।
कैसे?
अब बैंकिंग है आसान, डिजिटल बैंकिंग। सिर्फ एक उंगली का है काम। बताओ कैसे भेजे? N E F T, I M P S, U P I,
कोई भी। वाह, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस कहीं भी कभी भी। अब मैं भी बनूंगा डिजिटल, फिर नो डर।
अरे नाना जी।
पापा।
आरबीआई कहता है डिजिटल चुनो सुरक्षा के साथ।
चेक।
जाना पड़ेगा।
अरे गेम छोड़ के।
एक महीना हो गया कंप्लेंट किए हुए, बैंक रिफंड ही नहीं कर रहा है। कंप्लेंट करनी है।
अरे बैठिए बैठिए, यहीं से कर लीजिए आरबीआई के ऑम्बुड्समैन को।
कैसे?
आरबीआई अधिकृत बैंक, एनबीएफसी या डिजिटल लेन देन के जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं उनकी शिकायत आप कर सकते हैं घर बैठे बैठे आरबीआई के सीएमएस पोर्टल पर। ये हो गया चेकमेट। कंप्लेंट करेंगे क्या? <laughs> आरबीआई कहता है
जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
हम्म।
तो अब अगला सवाल ये है मैम कि जो आरबीआई आईओएस 2021 की योजना है उससे क्या जो कंप्लेंट्स आते हैं वो, वो जल्दी से उनका निवारण हो पाएगा? आप लोगों का अभी अनुभव क्या है? नवंबर हालांकि बहुत कम समय हुआ है, लेकिन नवंबर के बाद का क्या एक्सपीरियंस रहा है?
हाँ बिल्कुल, ऐसा हमें लगता है कि इससे शिकायतों के तेज़ी से निवारण जो है वो हो सकता है। देखिए, तेज़ी से निवारण कई कारकों पर निर्भर करता है, जैसे मामले की जटिलता, दस्तावेज़ों का समय पर प्रस्तुत करना, लोकपाल कार्यालयों में शिकायतों की मात्रा इत्यादि। तो ये जो नई योजना है, नई प्रणाली के तहत जो है सीआरपीसी और सीएमएस शिकायतकर्ता और विनियमित संस्था को तत्काल सूचनाएं देते हैं और दोनों पक्षों के लिए जो शिकायत से संबंधित जितना भी कम्युनिकेशन है उसके लिए एक सिंगल पॉइंट ऑफ कांटेक्ट के रूप में कार्य करते हैं। तो इससे अनुचित होने वाली जो देरी है उसको काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है और इससे जो है वो लोकपाल कर्मचारियों के पास निवारण करने और अधिनिर्णय प्रक्रिया में तल्लीन होकर कार्य करने में <clears throat> अधिक समय प्राप्त होता है और इस वजह से निवारण में दक्षता आने की पूरी उम्मीद है।
लेकिन जब जब कोई कंप्लेंट करने आता है मैम, तो आपने कहा कि आ, कुछ डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंटेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपने कहा कि चाहे वो पते पर भेजना हो चंडीगढ़ वाले या फिर आपको ऑनलाइन पोर्टल पे जाना हो, तो कुछ सावधानियाँ जो कि ग्राहकों को भी अपने मन में रखनी चाहिए वाइल कंप्लेनिंग, जिससे कि बाद में उनका भी समय ख़राब ना हो और ऑब्वियसली आपका भी।
हम्म, बिल्कुल। तो सावधानियाँ प्रमुखता तो यही है कि जब भी हम कंप्लेंट कर रहे हैं तो सबसे पहले जो है जिस जिस सम, जिस संस्था से आपको शिकायत है, तो चाहे वो बैंक हो, एनबीएफसी हो, पीएसपी हो, उसके पास शिकायत दर्ज करें और उसके बाद उसको तीस दिन का टाइम दें, तीस दिन की प्रतीक्षा करें। यदि इस बीच आपकी शिकायत का समाधान हो जाता है और आप संतुष्ट हैं तो बात वहीं ख़त्म हो जाती है।
हम्म।
मान लीजिए आपको जो संस्था है वो जवाब नहीं देती या फिर जवाब तो देती है लेकिन आप उससे संतुष्ट नहीं हैं, तो फिर आप इस योजना का लाभ उठा सकते हैं और या तो सीआरपीसी को हस्तलिखित शिकायत भेज सकते हैं, ईमेल से भेज सकते हैं या फिर सीएमएस पोर्टल पे जाके आप ऑनलाइन कंप्लेंट दे सकते हैं। इसके साथ ही एक निर्दिष्ट प्रारूप भी दिया गया है कि किस प्रकार से क्या-क्या सूचनाएँ देनी है। तो इसमें सबसे ज़रूरी यही है कि आप अपना नाम, पता, mobile number, email address, account number, card number, ये सारी जानकारी दें। अगर मान लीजिए कोई आपका ट्रांजैक्शन है, लेन देन है जिसके बारे में आपको कंप्लेंट करनी है, तो वो लेन देन किस तारीख से को हुआ था और कितने अमाउंट का था, ये भी लिखना बहुत ज़रूरी है। जो नहीं करना है वो ये है सबसे इम्पोर्टेंट कि जब आपने कंप्लेंट संस्था से कर दी है, शिकायतकर्ता को आपने शिकायतकर्ता ने अपनी संस्था से कंप्लेंट की है, तो वो तीस दिन का समय ज़रूर लें। अगर वो तीस दिन से पहले हमारे पास कंप्लेंट दर्ज कराएंगे तो हम इस कंप्लेंट को खारिज कर सकते हैं, निरस्त कर सकते हैं, ये कह के कि अभी तीस दिन की ये समय अवधि पूरी नहीं हुई है।
मैम, जो भी आपके सामने मान लीजिए कंप्लेंट आ गया, उसके बाद जो प्रक्रिया होती है, लोकपाल काम कैसे करता है, अगर हम ये समझना चाहें, फैसले आप कैसे लेते हैं, अगर उस मैकेनिज्म पर थोड़ा सा रोशनी डाल पाएँ आप।
हाँ, तो लोकपाल कार्यालय में <clears throat> सबसे पहले शिकायत की प्राप्ति के बाद उसे हम भी संबंधित संस्था को ही भेजते हैं, उनसे उत्तर मांगते हैं। उस संस्था के उत्तर के उत्तर आने के बाद हम दोनों का मूल्यांकन करके ये देखते हैं कि संबंधित संस्था ने हो सकता है स्वतः ही कोई समाधान दे दिया हो, और अगर समाधान जो दिया है वो हमें संतोषप्रद लगता है या हमें सही लगता है तो हम शिकायत को बंद कर देते हैं। अगर लगता है कि उन्होंने शिकायत प्रद शिक, संतोषप्रद उत्तर नहीं दिया है या उन्होंने जो बैंक ने जो भी अपनी टिप्पणी लिखी है उसमें हो सकता है कुछ ऐसी बातें लिखी है जिन पर हमें शिकायतकर्ता का मत जानना ज़रूरी है, तो फिर से हम शिकायतकर्ता को एक मौका देते हैं कि वो अपनी टिप्पणी पेश करें। फिर इन दोनों पक्षों को उचित प्रकार से समझने के बाद लोकपाल लोकपाल किसी भी पक्ष के हक में निर्णय दे सकते हैं। लेकिन यदि वो ये समझते हैं, ऐसा भी होता है कई बार कि लोकपाल को लगता है कि दोनों पक्षों की सुलह के लिए एक मीटिंग बुलाना ज़रूरी है, तो फिर हम दोनों पक्षों को अपने कार्यालय में सुलह बैठक के लिए बुला सकते हैं और वो दोनों यदि आपस में किसी समाधान पर खुद ही सहमत हो जाते हैं तो शिकायत बंद कर देते हैं, और नहीं तो फिर लोकपाल उन दोनों की बातें सुनकर फिर अपना निर्णय देकर शिकायत को बंद करते हैं।
ये तो मीटिंग की बात हुई मैम, लेकिन ये रिकॉन्सिलिएशन जो प्रोसेस है उसकी ज़रूरत पड़ती है क्या अमूमन, मैं समझना चाहता हूँ। दूसरा ये कि अगर मान लीजिए कोई फिजिकली उस मीटिंग में नहीं आ सकता है तो फिर क्या उसका कोई विकल्प है?
मीटिंग की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, ऐसे कुछ वही जैसे कहा कि मामले की जटिलता, तो उसके ऊपर डिपेंड करके रहता है, कई केसेस में ज़रूरत पड़ जाती है कि मीटिंग बुलानी पड़ती है।
हम्म हम्म।
और हाँ, ये जो आपने कहा कि मीटिंग जो है वो ज़रूरी नहीं है कि हम फ़िज़िकल मीटिंग बुलाएं। आजकल तो कोरोना जब से आया है तो काफ़ी काम जो है वो ऑनलाइन होने लगा है, तो सुलह बैठक का आयोजन भी जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कर लिया जाता है, जिसमें कि शिकायतकर्ता जो है वो खुद ही आ, किसी भी जो वेबेक्स है या माइक्रोसॉफ्ट टीम्स है, इन सब के माध्यम से हमारे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में जुड़ सकता है, और नहीं तो वो रिज़र्व बैंक के निकटतम कार्यालय में चला जाए या जो भी उनका संबंधित बैंक या एनबीएफसी है जिसके विरुद्ध उन्होंने शिकायत की है उसकी नज़दीकी शाखा में जा सकता है और वहाँ से वो इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में भाग ले सकता है।
हम्म। हम्म।
ऑडियो कॉन्फ्रेंस कॉल भी हम लोग करते हैं।
हम्म। तो ये चलिए तो प्रक्रिया हो गई कि आपने शिकायत सुनी, आप किसी पक्ष पर पहुँचे, दोनों पक्षों को आपने सुना और आप आपने मीटिंग भी करा दी, हो सकता है किसी फैसले पे भी आप पहुँचे हों। लेकिन अगर उपभोक्ता आपके फैसले से संतुष्ट नहीं है, ऐसा हो सकता है क्योंकि न्यायिक प्रक्रिया में बहुत सारे लोगों को कुछ न कुछ रिजर्वेशंस हो सकते हैं, तो उसके बाद क्या उनके पास विकल्प है, क्या कर सकते हैं?
हाँ, तो लोकपाल के जो निर्णय और अधिनिर्णय शिकायतकर्ता को अगर स्वीकार नहीं है और जिन्हें लोकपाल द्वारा अपील योग्य खंडों के तहत बंद किया गया है, उन मामलों के विरुद्ध शिकायतकर्ता अपीलीय अधिकारी के सम्मुख अपील दायर कर सकते हैं। इस योजना के अंतर्गत हमारे जो अपीलीय अधिकारी हैं वो उपभोक्ता शिक्षण और संरक्षण विभाग के प्रभारी कार्यपालक निदेशक हैं, यानी कि हमारे consumer education and protection department के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। ऐसे सभी मामलों में जिनमें अपील करने का विकल्प हो, अवेलेबल होता है, उसके जो उल्लेख है वो हम शिकायत बंद किए जाने वाले पत्र यानी कि जो क्लोजर लेटर होता है उसमें हमेशा इसका उल्लेख किया जाता है। परंतु यदि मामले को गैर अपील योग्य खंड के तहत बंद किया गया है तो अपील करने का कोई विकल्प उपलब्ध होता नहीं है और ऐसे मामलों में शिकायतकर्ता निवारण के लिए अदालत सहित किसी भी अन्य फोरम को संपर्क कर सकते हैं।
एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद बहुत सारे ऐसे सवाल जो आपके भी जहन में होंगे कि क्या कुछ हो सकता है आपकी बैंकिंग फ्रॉड से जुड़े हुए, उसका जवाब इस कार्यक्रम में ज़रूर मिलेगा। देखते रहिए हमारा ये खास कार्यक्रम।
लिमिट में गुड्डी।
आज मेरा बर्थडे है, शॉपिंग होगी अनलिमिटेड। अब मामा मेहरबान तो भांजी क्यों हो परेशान?
लो, बढ़ गई कार्ड लिमिट। तुमसे ही सीखा है, कार्ड में लिमिट सेट तो बड़े नुकसान की चिंता लिमिटेड।
और खर्चे भी लिमिटेड। फिर भी कोई नुकसान हुआ तो?
बैंक में मोबाइल नंबर दर्ज करके रखो, तुरंत अलर्ट मिलेगा। समय से बैंक को बताया तो नो नुकसान।
बैंक नहीं माना तो?
तो आरबीआई के ओम्बुड्समैन से शिकायत कर सकते हैं।
वाह मामा, खूब समझे आप डिजिटल बैंकिंग का पार्ट। लो, इधर भी लिमिटेड।
आरबीआई कहता है डिजिटल चुनो सुरक्षा के साथ।
क्या बात है, बहुत फिट लग रहा है आजकल, ट्रेनिंग कर रहा है। तीन महीने में पैसे डबल?
वाह, फास्ट और हाई रिटर्न्स भी।
क्या स्कीम है? कल तो नहीं थी यहाँ।
और कल होगा भी नहीं।
तूने कभी पांच ओवर में डबल सेंचुरी मारी है?
ऐसे स्कीम के बहकावे में आके हम धोखा खा सकते हैं।
और आरबीआई कहता है अपना पैसा सुरक्षित रखो और समझदारी से निवेश करो। अगर ज़्यादा रिटर्न के पीछे भागोगे तो रिस्क भी उतना ही उठाओगे।
और फास्ट रिटर्न से बच के।
और फास्ट बॉलिंग से भी।
आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
तो अब जैसे कोई रेगुलेटेड एंटिटीज़ या जिसको आप विनियमित संस्था कह रहे हैं, लोकपाल के आदेश की अनुपालना नहीं करती है या फिर कुछ देरी हो जाती है, तो फिर ग्राहकों के पास क्या विकल्प है, वो क्या कर सकते हैं?
ऐसी परिस्थिति में लोकपाल उस संस्था के विरुद्ध <clears throat> एक अवार्ड पारित कर सकते हैं और अवार्ड की अनुपालना करना जो है वो विनियमित संस्था पर बाध्य रहता है। तो अगर वो बशर्ते इसके विरुद्ध अगर कोई एक माह के अंदर अपील ना करें तो इस अवार्ड को आप अनुपालना करना जो है वो संस्था के ऊपर बाध्य होता है।
और लोकपाल की जो शिकायत है, जैसे कि आपने कहा कि बहुत सारे लोगों को भाषा की दिक्कत हो सकती है अंग्रेज़ी में उनको मेल लिखने में या कुछ करने में, तो कोई एक और आसान तरीका है, क्योंकि बहुत सारे जो शिकायतें हो सकता है गांव में और कस्बों में भी ऐसी सामने आ सकती है।
हाँ, तो जैसे हमने कहा कि भौतिक रूप में जो शिकायत भेजी जाती है वो तो <clears throat> किसी भी माध्यम से किसी भी भाषा में भेजी जा सकती है, पत्र के माध्यम से, ईमेल भी किसी भी भाषा में लिखा जा सकता है।
हाँ, सीएमएस पोर्टल पे वर्तमान में सिस्टम केवल हिंदी और अंग्रेज़ी में शिकायत लेता है, लेकिन उसमें भी जहाँ शिकायत का विवरण लिखना होता है, वो जो बॉक्स होता है जिसमें विवरण लिखना होता है, उसमें डिटेल में हम किसी भी भाषा में लिख सकते हैं या कॉपी पेस्ट करके भी उसमें डाल सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। डिटेलिंग में। ओके। और उन संस्थानों के बारे में क्या कुछ प्रावधान है जो कि आर बी आई आई ओ एस 2021 के तहत कवर नहीं करते हैं? जैसे आपने कहा कि 50 करोड़ से नीचे वाले यू सी बीज़ और 100 करोड़ से नीचे वाले एन बी एफ सीज़, उनके क्या, उनके मामले आपके दायरे में नहीं आएंगे?
नहीं, उनके मामले लोकपाल के दायरे में नहीं आते, लेकिन ऐसा नहीं है कि आरबीआई उन कंप्लेंट्स को नहीं देखता है।
ओके।
तो हमारे यहाँ आरबीआई में consumer education and protection cell है, उनमें सीईपीसी ये जो ऑफिस है वो इन सारे संस्थाओं के अगेंस्ट जो कंप्लेंट्स आती हैं उनको देखता है, उनका निपटान भी करता है।
आपके पास कई तरह की जो शिकायतें हैं वो आती होंगी और किस तरह की जो शिकायत है वो ज़्यादा चिंता का विषय है, अगर ट्रेंड हम समझना चाहें आजकल जो आप दर्शकों के साथ शेयर करना चाहेंगे जिससे लोगों को ज़्यादा बचने की ज़रूरत है?
हाँ, बहुत प्रकार के शिकायतें आती हैं हमारे पास, लेकिन अगर गत वर्षों में जब से कोविड हुआ है तब से सबने डिजिटल ट्रांजैक्शंस करने बहुत ज़्यादा शुरू कर दिए हैं, तो डिजिटल ट्रांजैक्शंस में दिन दूनी रात चौगनी प्रगति हुई है, लेकिन साथ ही इन ट्रांजैक्शंस में फ्रॉड्स के मामले बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो सुरक्षित डिजिटल बैंकिंग प्रैक्टिसेस को अपनी दिनचर्या में उतारना जो है वो ग्राहकों के लिए अत्यंत आवश्यक हो गया है। तो इनसे संबंधित कुछ मुख्य व्यवहार एवं सावधानियां मैं आपके दर्शकों को इस फोरम के माध्यम से बताना चाहूँगी। कभी भी अपना खाता विवरण जैसे खाता संख्या, login ID, password, PIN, UPI PIN, OTP, ATM credit debit card के विवरण किसी के साथ साझा ना करें, यहाँ तक कि अपने बैंक के अधिकारियों के साथ भी साझा ना करें। आजकल कई ग्राहक संपर्क इंटरनेट सर्च इंजन जैसे कि गूगल पर जाकर शिकायत संबंधी नंबरों पर बिना वेरिफिकेशन के कॉल कर देते हैं और फिर जालसाजी के शिकार हो जाते हैं। तो इसलिए कभी भी अगर आपको किसी का कस्टमर केयर नंबर चाहिए किसी भी बैंक का, तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए। किसी भी बैंक है, एनबीएफसी है, ई वॉलेट प्रदाता है, उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं और वहाँ से ही उनका नंबर लें। गूगल सर्च इंजन से उसका नंबर लेकर उस पर कॉल ना करें। <clears throat> फिर इसके साथ ही ऑनलाइन बैंकिंग के लिए केवल सत्यापित, सुरक्षित और विश्वसनीय वेबसाइटों का प्रयोग करें, यानी कि वो वेबसाइट जो एच टी टी पी एस से शुरू होती हैं। सार्वजनिक खुली या मुफ्त नेटवर्क के माध्यम से बैंकिंग करने से बचें। संदेह होने पर तुरंत अपने स्थानीय पुलिस को खबर करें। आपके, आप अपने बैंक या ई वॉलेट खाते से जुड़े जो भी आपके पासवर्ड हैं उनको कभी किसी से साझा ना करें और आपके जो पासवर्ड्स हैं वो हमेशा यूनिक होने चाहिए, विशिष्ट होने चाहिए, साधारण नहीं होने चाहिए, ताकि उनको कोई आसानी से समझ सके या हैक कर सके। उसके अलावा अपने वित्तीय सेवा प्रदाता से अलर्ट के लिए नियमित रूप से अपने ईमेल और फ़ोन संदेशों की जांच करते रहें और अपने कार्ड एवं इंटरनेट बैंकिंग पर घरेलू अंतर्राष्ट्रीय लेन देन के लिए दैनिक सीमा ज़रूर निर्धारित करें। इससे जो है वो धोखाधड़ी अगर हो भी जाए तो उससे जो नुकसान है उसको हम सीमित कर सकते हैं।
जो डिजिटल लेन देन की वृद्धि के साथ जो धोखाधड़ी और ज़रूर चिंता का विषय है और देखा गया कि जो केवाईसी जो अपडेशन या फिर नौकरी संबंधित एसएमएस आते हैं, अचानक उनके बैंक अकाउंट से पैसे निकल जाते हैं। इस संबंध में क्या कुछ सावधानियां जो ग्राहक हैं वो बरत सकते हैं कि बहुत सारे थ्रेटनिंग मैसेजेस आते हैं कि जल्दी से आप अपना पिन नंबर बताइए नहीं तो आपका बैंक का खाता बंद कर दिया जाएगा, इस तरह की मैसेजेस भी मिलते हैं।
बिल्कुल सही कहा आपने। ऐसे बहुत सारे केसेस आते हैं जिसमें कि जालसाज जो है वो फ़ोन कॉल या ईमेल या एसएमएस के माध्यम से ग्राहकों से केवाईसी अपडेट करने को या एटीएम कार्ड या मोबाइल फ़ोन को ब्लॉक होने से बचाने के नाम पर संदेश भेजते हैं। ग्राहकों को चाहिए कि ऐसे संदेशों पर बिल्कुल विश्वास ना करें और उनके द्वारा इस जब वो संदेश भेजते हैं तो कोई अनजान लिंक होता है या फ़ोन नंबर होता है जिस पे कॉल करने को, क्लिक करने को कहते हैं, तो वो ना करें। अगर उन्हें कोई भी ऐसा कॉल आया है, एसएमएस आया है तो अपने बैंक, एनबीएफसी या ई वॉलेट प्रदाता की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं या फिर उनकी शाखा से संपर्क करें। उसी प्रकार अगर जालसाज आपको कोई अनजान ऐप को डाउनलोड करने को कह रहा है अपने डिवाइस पर तो उसको भी ना करें, क्योंकि ऐसे ऐप से आपके फ़ोन का रिमोट एक्सेस जो है वो जालसाजों को मिल जाता है। उसके अलावा ग्राहकों को हमेशा याद रखना चाहिए कि पैसे की प्राप्ति से जो जुड़े लेन देन है, यानी कि ऐसे ट्रांजैक्शंस जिसमें कि पैसा आपके अकाउंट में आना है, ऐसे किसी भी ट्रांजैक्शन में बार कोड या क्यूआर कोड को स्कैन करना या एम पिन डालना दर्ज करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो अगर आपसे ऐसा करने को कहा जा रहा है तो सावधानी बरतें। ज़रूरी है, है कि ऐसे में केसेस में हो सकता है कि आपका अकाउंट डेबिट हो जाए क्रेडिट होने के बजाय। इसके अलावा ग्राहकों को विदेश से आने वाले रेमिटेंसेस, कमीशन प्राप्त करने का या लॉटरी जीतने के भी भिन्न भिन्न संस्थाओं से संदेश आते हैं। आरबीआई के नाम पे भी ऐसे संदेश आते हैं, तो इनसे भी भ्रमित नहीं होना चाहिए और उन पे विश्वास नहीं करना चाहिए।
हम्म।
ये मान के चलना चाहिए कि इस दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं मिलता है।
जी। और धोखाधड़ी से बचने और डिजिटल जो सुरक्षित डिजिटल बैंकिंग व्यवहार के बारे में आपने बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें बताई, और लेकिन फिर भी अगर कोई धोखाधड़ी का शिकार हो ही गया है तो इस परिस्थिति में उसके पास क्या रास्ता है, उसे क्या करना चाहिए मैम?
सबसे पहले तो ग्राहक को अपना ये जानने के लिए कि कहीं उसका साथ ऐसी कोई दुर्घटना ना हो जाए तो अपना जो एसएमएस अलर्ट की सुविधा है बैंक से वो हमेशा लेनी चाहिए। और जब उन्हें ऐसे एसएमएस आ जाएं कहीं से कि भाई उनके साथ अकाउंट में कुछ ऐसी धोखाधड़ी हो गई है तो तुरंत संबंधित बैंक या ई वॉलेट प्रदाता को सूचित करें। यूपीआई सहित अपने सारे जितने भी उनके चैनल्स हैं, डेबिट चैनल्स हैं, चाहे वो डेबिट कार्ड हो, एम पे, मोबाइल बैंकिंग हो, सबको ब्लॉक करा दें। और उसके बाद ये ये ग्राहकों को ध्यान में रखें कि अगर कोई भी ऐसा जो फ्रॉडुलेंट ट्रांजैक्शन हो गया है जो उनकी नेग्लिजेंस के कारण हुआ है, जिसमें कि उन्होंने जो है वो अपने कॉन्फिडेंशियल क्रेडेंशियल्स को शेयर किया है, तो इसकी देयता जो है वो लायबिलिटी ग्राहक पर ही होगी।
हम्म।
और यदि अनाधिकृत लेन देन बैंक की गलती या थर्ड पार्टी ब्रीच के कारण हुआ है तो ऐसी स्थिति में संबंधित बैंक को तुरंत सूचित करें ताकि हम विवादित राशि बैंक से कोशिश करें कि उनसे वापस ले ली जाए। अंत में मैं दर्शकों को आपके इस कार्यक्रम को देखने के लिए धन्यवाद देना चाहूँगी। साथ ही मैं उनसे निवेदन करूँगी कि इस कार्यक्रम में प्राप्त जानकारी को अपने सगे संबंधियों और मित्रों के साथ साझा करें। अपने बैंक या एनबीएफसी से संबंधित शिकायतों के लिए इस योजना का लाभ उठाएँ। योजना के बारे में अगर अधिक जानकारी चाहिए तो उसके लिए कृपया H T T P S C M S dot R B I dot O R G dot in पर लॉगिन करें या फिर हमारे निःशुल्क नंबर वन ट्रिपल फोर एट पर संपर्क करें। और अंत में आरबीआई की तरफ से यही संदेश है कि जानकार बनिए, सतर्क रहिए। नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद रुचि श्रीनिवास जी वक्त निकालने के लिए। और जिस तरह से आपने कहा कि पैसा हमारा है, बैंक की सेवाएं हमारी है, तो हमें ही सजग रहना है अपने अधिकारों के प्रति भी और अपने पैसे के प्रति भी। तो फिलहाल इस खास कार्यक्रम में सिर्फ इतना ही। आपने वक्त निकाला इस खास प्रोग्राम में और दर्शकों को बहुत ढेर सारी जागरूकता के लिए जो बातें बताएं उनके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका फिर से। फिलहाल आज के इस खास कार्यक्रम में सिर्फ इतना ही। पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
धन्यवाद। नमस्कार।